ये tasty tasty kachori और भेड़ी वाली सब्ज़ी जो कि हम हलवाइयों से खाते हैं और आपने देखा होगा सुबह सुबह हलवाई की दुकान पर कितनी भीड़ हो जाती है क्योंकि kachori और भेड़ी बिकती हैं सुबह के टाइम। वैसी kachori भेड़ी संडे के दिन अगर हम अपने घर में बना लें तो कितना अच्छा रहेगा, सब पेट भर के भी खाएंगे और हेल्दी की हेल्दी भी होगी। तो देखिए बिल्कुल वैसी ही सब्जी है, साथ में बिल्कुल वैसी ही kachori है। कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा किन किन लोगों को kachori और भेड़ी पसंद है। तो चलिए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। दाल तो मूंग दाल की kachori ज़्यादातर सुबह सुबह बिकती हैं, तो आज मैं उसी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो मूंग दाल kachori बनाने के लिए यहाँ पे मैंने बिना छिलके वाली और छिलके वाली दोनों मूंग दाल लिए हैं और इनको रात भर गला दिया था। आप जितनी क्वांटिटी में लेना चाहते ले सकते हैं। मैंने एक कटोरी ली थी बड़ी वाली। इनको हमें क्या करना है, दरदरा पीस लेना है। जब तक चलते हैं अपनी सब्जी बना लेते हैं, वो पीस के हमने साइड में कर दिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने बेसन डाला है, इसको हल्का सा रोस्ट करना है हमें, क्योंकि जो बेसन होता है ना वो सब्जी के अंदर गाढ़ापन लाता है, यानी कि उसे थिक बनाता है। आपने देखा होगा बाहर के हलवाइयों की सब्जी कितनी थिक और टेस्टी होती है, बिल्कुल वैसी ही। सबसे पहले तेल में हमने डाल दिया है यहाँ पे जीरा और साथ ही कुछ डाल दिए हैं हमने पत्ते, तेज़ पत्ते। और अब मैं यहाँ पे देखिए जीरा पॉप हो जाएगा, उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया हल्दी। हल्दी जले ना इसलिए तुरंत टमाटर ऐड कर दीजिएगा। तो हम टमाटर आलू की नॉर्मल सब्जी नहीं बनाएंगे, हलवाई जैसी सब्जी बनाएंगे बिल्कुल। अब इनको पकने देंगे हम, हल्का सा टमाटर हल्के से पके से हो जाएंगे। उसके बाद फिर अगला इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं। इनको एक बार चला देते हैं और इसमें नमक ऐड कर देते हैं जिससे कि टमाटर जल्दी गल जाएं। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी जल्दी काम करेंगे हम और थोड़ी सी देर में आपका सुबह का टेस्टी नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो ये है एक ज़रूरी मसाला है। सबसे पहले मैंने एक चम्मच लिया है यहाँ पे धनिया और फिर लिए मैंने थोड़ी सी लौंग, आधी चम्मच लौंग और फिर एक चम्मच काली मिर्च। इन तीनों चीज़ों इन तीनों चीज़ों को हमें दरदरा कूट लेना है। उसके बाद फिर अपनी सब्जी में ऐड करना है। ये हलवाई लोग ऐड करते हैं और इसे बहुत अच्छा टेक्सचर और टेस्ट आता है सब्जी में। और जो kachori भेड़ी वाली सब्जी होती है उसमें तो ये हमेशा डलता है, तो आप भी इसको ज़रूर डालिएगा। कर देते हैं मिक्स। इसके बाद इसमें डाल देती हूँ मैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आता है। आप नॉर्मल ला, लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे आप बेसन भी ऐड कर दिया है मैंने अपना, निकाल लिया था हमने। तो इसको देखिए थिक सा होने लगा है बेसन के बाद ही। अब इसमें मैंने डाल दिया यहाँ पे धनिया पाउडर, फिर इसके बाद डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। इसको भी मिक्स कर देते हैं। आप धनिया पाउडर और गरम मसाला एंड में भी डाल सकते हैं, पर मैं इस समय ही डाल रही हूँ। मैंने पानी ऐड कर दिया क्योंकि बहुत थिक हो गया है, मसाले पकने के लिए थोड़ा टाइम तो लगता है, इसलिए इसमें पानी ऐड कर दिया है। और अब इसको हमें चलाते रहना है थोड़ी देर, जिससे कि पक जाए। तो आप देख सकते हैं कैसे तेल छोड़ चुका है और हमारे जो टमाटर हैं वो भी अपने आप ही मैश हो गए, मैंने बिल्कुल मैश नहीं करे। तो ये हो चुका है तैयार। अब इसमें डाल देते हैं अपने आलू।
तो इसको कर देंगे अब फटाफट से मिक्स। आलू को पहले ऐसे ही सूखे में मिक्स कर लेते हैं, जिससे कि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए हमारी सब्जी का। इसको हल्का सा मैंने मैश करा है आलू को, क्योंकि थोड़े ज़्यादा बड़े थे। आप चाहें तो आप भी कर सकते हैं। देखिए ऐसे हल्का सा मैश करा है मैंने, जिससे कि इनके अंदर तक फ्लेवर आ जाए और सब्जी भी वैसी ही लगे जैसी हलवाई की होती है, टेस्टी सी। तो अब इसमें पानी ऐड कर रही हूँ यहाँ पे मैं दो ग्लास दो ग्लास पानी ऐड कर दिया है मैंने, तो देख सकते हैं। इसको कर लेते हैं मिक्स। तो आप देखिएगा सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनेगी कि kachori की क्या आप किसी के साथ भी सब्ज़ी को खा लेंगे, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनेगी। और आप आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हैं। तो उसको ढक के पकने देते हैं जब तक अपना हम kachori के अंदर मूंग दाल का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है पैन में और उसमें डाल दिया है जीरा। जीरा हो चुका है पॉप। इसमें देखिए मूंग दाल हमने दरदरी पीस के रखी है, ना बिल्कुल बारीक है और ना बिल्कुल दाल दाल है, बीच का ऐसा है। इसको डाल देंगे अपने पैन पे और इसको करेंगे फटाफट से मिक्स। तो कर देते हैं मिक्स अपने ऑयल और जीरे के साथ। पहले इसको कर देंगे मिक्स और इसका हमें पानी सुखाना है। देखिए सारी दाल हमने अच्छे से मिक्स कर दी है और इसका हमें पानी सुखाना है। आप पता है मूंग दाल हमने रात भर कर ली तो उसमें पानी तो हो गई, तो वो पानी सूखेगा तो ये आपके पैन पे चिपकेगी भी, तो उस बात से आप टेंशन ना लें। जब ये अपने आप बिखरने लग जाए इसका मतलब ये पक चुकी है। तो अब आप देखिए मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा सौंफ पाउडर, थोड़ा सा धनिया और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और साथ थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और साथ ही थोड़ा सा आमचूर पाउडर। ये सारी चीज़ें कर दी है मैंने इसमें ऐड, ठीक है। आप भी कर दीजिएगा ये सारी चीज़ें। और अब इसमें कस्तूरी मेथी डाल दी है थोड़ी सी क्रश करके मैंने। अब इन सब चीज़ों को कर लेते हैं मिक्स फटाफट से। तब तक मैं आपको एक बार इसमें नमक और ऐड कर लेते हैं। नमक ऐड करने के बाद मैं आपको एक बार सब्जी दिखा देती हूँ। देखिए सब्जी में हल्का सा बॉयल आ रहा है, स्लो गैस पे पकाएंगे हम अपनी सब्जी को। इस पर डाल दिया मैंने आमचूर पाउडर आधी चम्मच और साथ ही डाल दिया कस्तूरी मेथी। रोस्टेड नहीं है, नॉर्मल कस्तूरी कस्तूरी मेथी है। इसको कर देते हैं मिक्स। तो आप देख सकते हैं सब्जी का टेक्सचर कितना अच्छा लग रहा है, पर पक के थोड़ी देर तक रखी रहती है तो और ज़्यादा थिक हो जाती है और ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसको थोड़ा सा और पकने देंगे स्लो फ्लेम पे। स्लो फ्लेम पे मैंने इसे लगभग 10 से 15 मिनट पका लिया है। अब देखिए इसको देख लेते हैं अपने। तो ये देखिए हमारा ही अलग अलग भी होने लगा है, यानी कि ये पकने लगा है। और हमने इसको सबको मिक्स भी कर लिया है ईजिली। देख सकते हैं आप अपनी मूंग दाल कितनी टेस्टी लग रही है। अब देखिए मूंग दाल तो हो चुकी है बिल्कुल रेडी। आप देखिए इसमें डाल दिया मैंने हींग, पिंच ऑफ हींग। इसको भी कर लेंगे मिक्स। और आप चाहें तो ये देखिए, आप पहले सब्जी देख लीजिए कितनी टेस्टी लग रही है ना दिखने में।
और उतनी ही टेस्टी आपको खाने में भी लगने वाली है। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी है। तो अब आप देखिए सब्ज़ी हो चुकी है रेडी। चलिए चलते हैं अपने आटे की तरफ। तो आटे में सबसे पहले मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया है और उसमें डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। देखिए ये भी हमारा तैयार हो चुका है। इसको भी ठंडा होने के लिए पहले हम साइड में कर देते हैं और इतनी देर में आप अपना आटा मार लेंगे। तो ये देखिए इसमें नमक डाल दिया था हमने अपने मैदा के आटे में और यहाँ पे अब मैं चार चम्मच डाल रही हूँ अपना ऑयल, रिफाइन ऑयल। आप इसमें घी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी से वो टेस्ट नहीं आएगा जो हलवाई रिफाइन से लेके आते हैं। इस वजह से मैंने आज रिफाइन इस्तेमाल करा है। अब इसको कर देंगे मिक्स। इसको मिक्स करेंगे और हमें क्या करना है, हमें ना आटे को बांध के देखना है हाथ में। जैसे ही आटा बनने लगेगा इससे हमें ये पता चल जाएगा कि हमें अब और ऑयल नहीं डालना है। इस प्रोसेस से आप चेक कर सकते हैं। तो अभी मैंने चार चम्मच डाला था, आप देख सकते हैं मेरा आटा भी थोड़ा ज़्यादा है, आधा किलो लगभग आटा होगा, 500 ग्राम। इसको कर देते हैं मिक्स अच्छे से। अब आप देखते हैं, इसे बांध के देखेंगे हम, तो आप देखिएगा, देखिए इसको पहले अच्छे तरीके से हर जगह से मिक्स कर देंगे, हमारा ऑयल कहीं पर नहीं रहना चाहिए। तो ये मिक्स हो चुका है। अभी देखिए ये बंध नहीं रहा है, अपने आप खुल रहा है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा और ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो तीन चम्मच और ऑयल ऑयल ऐड कर दिया है इसमें और इसके बाद हम इसे फिर से मिक्स करेंगे। यहाँ पे तीन चम्मच ऑयल ऐड हो चुका है। अब इसको कर लेते हैं मिक्स। अब देखते हैं, आपको भी ऐसे करके चेक करना है। और अगर आप बाउल के हिसाब से कर रहे हैं तो जितनी बाउल उतना ही रिफाइन ऑयल डलेगा। एक बाउल में एक चम्मच रिफाइन ऑयल डलता है, इस हिसाब से भी आप कर सकते हैं। बाकी आप देखिए, अब इसको बांध के चेक करेंगे मिक्स करने के बाद हम दोबारा। तो ये देखिए ये अपने आप बंध रहा है। अब आप देख सकते हैं इतना नहीं टूट रहा है, ये बंध रहा है, तो इसलिए अभी हो चुका है रेडी। अब ज़्यादा मोइन ऐड नहीं करेंगे। अब इसमें ऐड कर लेते हैं पानी, हल्का गुनगुना सा पानी है मेरा। इसको आटा मारना शुरू कर देते हैं अपना और फटाफट से आटा मार देते हैं। अब इसको सिर्फ पानी ऐड करना है और कुछ ऐड नहीं करना है अपने आटे में। और आप देख सकते हैं कितना सुपर सॉफ्ट आटा लग के तैयार हुआ है हमारा। तो इसको ऐसे करके मिक्स करते जाएंगे और ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है आटा। और आप क्या, आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरीके से नीट करना है, जिससे कि जितना अच्छा नीट होगा उतनी अच्छी आपकी kachori आएंगी। आपको kachori के लिए यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, पर इसके बाद जो रिजल्ट आएगा वो आपको बहुत खुश करने वाला है। इस पे हमने लगा दिया है ऑयल, ग्रीस कर दिया है, इसे ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए सिर्फ। अब दस मिनट हो चुके हैं और हमारा जो ये मूंग दाल का मसाला है ये भी ठंडा हो चुका है। तो अब बनाना शुरू करते हैं अपनी kachori. सबसे पहले हम इसमें से लोई तोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर ये लोई तोड़ ली है, तो ज़्यादा बड़ी भी नहीं लेनी है, नॉर्मल साइज़ के लेनी है, जैसे हम रोटी वगैरह बनाते हैं उसी साइज़ के लिए मैंने, आप छोटी भी ले सकते हैं।
मैं थोड़ी बड़ी बना रही हूँ, छोटे साइज़ की भी बनती हैं कई कई जगह पे। तो इसको साइडों से हमें पतला करना है हाथ से ही, बीच में से ज़्यादा पतला नहीं करना है और साइडों से पतला करना है, वो भी हाथ से ही। आप चाहें तो बेलन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उससे हर जगह से होता है पतला, इस वजह से मैंने हाथ का इस्तेमाल करा है। इससे हम साइडों से कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे अपना जो भी हमने तैयार करा था मसाला, उसको ऐड कर दिया हमने इसमें। और अब इसको करेंगे हर जगह से क्लोज इजीली। देखिए आपको चारों तरफ से इसको क्लोज करना है। आपने देखा ना पराठा वगैरह क्लोज करते हैं, कुछ इसी तरीके से इसको भी क्लोज कर दीजिएगा। तो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा भर लिया है एक्साइटमेंट में, आप थोड़ा कम ही रहने दीजिएगा। इसको कर देते हैं बंद, पर फटेगा बिल्कुल नहीं, टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है। इसको देखिए, ये देखिए हमारी बॉल हो चुकी है बनके बिल्कुल तैयार। और आप देख सकते हैं कहीं से नहीं फटी है ना, भले ही थोड़ा सा ज़्यादा मैंने भरा था पर ये नहीं फटी है। तो आप चलिए इसे फटाफट से बेल के आपको दिखा देते हैं। हाथ से आप चाहें तो इसे अपने आप बड़ा कर सकते हैं, पर मैं बेल के दिखा रही हूँ। इससे दाल हर जगह इक्वल मात्रा में बैठ जाएगी इस वजह से। तो अब देखिए इसको बेल लिया है हमने, बिल्कुल भी नहीं फट रहा है, आप देख सकते हैं किसी भी तरफ से। और ये देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब ऑयल चढ़ा दिया है हमने, ऑयल देखिए पक चुका है। अब इसमें हमने डाल के देख लिया है, बस हल्का गुनगुना सा ऑयल चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। kachori पकने लगी है हमारी। तो अब इसके ऊपर हमें क्या करना है, ऑयल डालना है चमचे वगैरह से, जिससे कि ये फूले। अगर आप इसके ऊपर ऑयल नहीं डालेंगे तो ये नहीं फूलेगी, इसलिए आप इस प्रोसेस को बिल्कुल मत मिस करिएगा, इसके ऊपर ऑयल डालते रहिएगा। और देखिए देखिए अपने आप फूलने लगेगी थोड़ी देर में, बिना सोडा बिना किसी चीज़ के। देखिए फूली कि नहीं फूली, कितना अच्छा टेक्सचर आया है, कितना अच्छा कलर आया है, दिखने में कितनी टेस्टी लग रही है। और आपकी सारी kachori फूलेंगी, देखिए कितनी अच्छी फूली है ये, फूल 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 के फट भी रही है देखिए। इसलिए ना कितनी अच्छी लगेंगी आपको ये घर पे बनाई हुई kachori. तो इनको निकाल लेते हैं, ऐसी सारी kachori फटाफट से सेक लेंगे। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपको कचौड़ियाँ कैसी लगी। तो चलिए एक बार आपको kachori दिखा देते हैं कैसी कड़क बनी है, क्रिस्पी बनी है। देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है, देखिए कैसे टूट रही है। और आप देखिए इसके अंदर दाल इक्वल मात्रा में है कि नहीं है। देखिए कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलेंगे ऐसी ही एक और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।